माता है हाँ और माता का रदय तो अत्यम्त विशाल होता है अपने संतान्टी अनेग भुलों को भी शवा कर देता है वाज अपने पुत्र के नाम करन संसकार के दिवस क्या आप मुझे शमादान नहीं देंगी माते क्या आप माता है आज की शूब अपसर पर मैं किसी को निराश कैसे कर सकती हूँ लीजिये शनीदे आपकी यहां की यात्रा और याच्रा दोनों सफ़ल ही मैंने आपको शमा की मेरा पाउपुना कोशल हो गया अब कोई पीड़ा नहीं है मुझे मुझे शमा करने के लिए आपका कोटी कोटी धन्यवाद माता मैंने आपको इतना कश्ट पपचाया कि तुम मेरी एक गुहार पर आपने मुझे शमादान दे दिया मेरे सभी कश्टो को दूर कर दिया इससे बड़ी उदारता और क्या होगी माता देवी पारवथी आपको कोटी कोटी धन्यवाद आज के शुब दिवस पर उपाहर तो मुझे देना चाहिए था किन्तु हम पर उपकार आपने किया मेरे स्वामी को शमादान का उपाहर दिया आपने जो मेरे और स्वामी के लिए वरदान के समान है मैं तो बस गजानन को यही आशिष तेना चाश देना चाश देना चाश कि सभी अनेश उससे सदा दूर रहे कोई भी संकट उसके समीब आने से पूर फी नश्ठ हो जाए यही मेरी मंगल कावना है गजानन की किन्तु कहा है मेरा पुत्र गजानन अतिती सत्कार में इतनी व्यस्थ हो गए कि बहुत समय से उसे देखा ही नहीं देवी पारवती कोई और भी है जो आप से भैवीत कौन? कौन भैवीत है मुझसे ब्राता श्रीहरी? वहाँ देखिये बालग मेरी बात सुनो और सुईकार करो अब दन और मन दोनों से तुम मेरे नियंत्रण में हो बालग चलो मेरे साथ मेरे साथ चलो बालग हाँ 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 हुचित है आके बड़ो बालग बड़ो आके चलो मेरे साथ चलो बालग अरे ये कौन सी शक्ति ने मुझे जखा कर चड़कर दिया है अलिक भी नहीं पा रहा हूं मैं और शक्ति लगा कर देखता हूं कौन है भैबीत मुझसे भराता श्री हरी भराता नारायन वो तो देवश्री नारत है ना वहां क्यों चिपे यहां क्यों नहीं आता उन्हें मुझसे क्या भर्यों क्यों न इस प्रेश्न का उत्तर उन्हें से पूछ ले देवश्री नारत यहां आये देवी पारवती आपसे कुछ पूछना चाहती प्रेश्री नारत ने तो मेरे प्रती कोई अपरार नहीं किया फिर वो मेरे समक्षाने में क्यों भाई कर रहे हैं देवश्री आपके मन में जो भी विचार निसंकोछ होकर देवी पारवती से कहिए आप क्यों नारायन नारायन देवश्री भय का त्याग कीजिए और अपने मन के विचार देवी पारवती से कह दीजिए आपके समक्षाने का सहस नहीं चुटा पारा था माता क्योंकि क्योंकि क्या देवश्री आपको मेरे समक्षाने में इतना भाई क्यों हो रहा है बहुत बड़ा दोश है मेरा माता अब एक समय तक देखने का खाम दे रहा है सुझाओ इक्षान अबर के लिए देख लीजिए यही है नारत का भाब आपके शनी देख के गुमा लिजेगा अपनी द्रिष्टी इसमत कहां गुमने वाली है श्रिष्टी मैंने ही शनी देव को अपके शिप्दों के जाल में उचा कर दिया प्रमिठ मुतैलाश आकर आपके पुत्र का मुख देखने के लिए किया प्रेरिठ अपना पाउं तक नहीं उठा पा रहा हूं मैं क्या करूं आप हाँ हाँ उचित है उचित है उचित है ये तो स्वर मेरा था किन्टू मैंने तो कुछ कहा भी नहीं तो मेरे स्वर में मेरे शक्त मेरे मस्तिष्ट में कौन दोड़ा रहा है कौन बुन रहा है ये मायाचाल उचित है सर्वता उचित है सुनो मेरी बात ये किस अद्रिश शक्ति ने गेरा है मुझे, जिससे मैं अपने संपूर शक्ति लगा कर भी भेद नहीं पा रहा हूँ, जिसने मुझे यहाँ चड़ बनाकर अपने ही शब्दों की गूंच को सुनने के लिए विवश कर रखा हूँ उचित है, सर्वता उचित है, सुनो मेरी बात तुम गजमुक पालक, ये क्या कर रहे हो मेरे साथ? हाँ हाँ, उचित है, सर्वता उचित है मैं, मैं क्या कर रहा हूँ, मुझे तो लगा कि आप कही जा रहे है ये कुला हल, ये शोर, ये स्वार तुम्हें सुनाई नहीं देरा बालक, बंद करवाओ इसे बंद करवादो, ये सब हमारे अटिती हैं और अटिती को बिवस्ता सबान होते नहीं और जब देखता ही अटिती है, उनका तो और भी आदर करना चाहिए ना तो मैं उन्हें वार्ता लाप करने से और हसने से कैसे रोख सकता हूँ किन्टु मैं इस उत सब जिस वरो को शांत मिलनी करा सकता किन्टु मैं आपसे बिंती करता हूं माताब क्रिपा मुझे दंडित ना करें, हाद जोड के मैं शमावावत हूं जिसे आप एक भूल कह रहे हैं उसने शूल बनकर भेद दिया था मेरे रिदय को ऐसा आगार दिया था जिसकी पीड़ा में भूल नहीं सकी पिता और पुत्र के मध्ध भीशन युद्ध करवाने का कार किया था आपकी इस भूलने मुझे गया थे माता, मेरे कारण कितना आनिद हुआ है इसलिए में एक शमा पराठ थी कि तु मैंने जोबी किया माता इसमें मेरा हेतु केवल जगत कल्यान था जगत कल्यान में तो हमारा भी कल्यान ने है उत्तर दीजिए मुझी आपकी इस ग्रेट सेट अप्रश अबे पहुचा उसके ने क्लों उत्तर दाए मैं कि तु मैं वो किन्तु अंत भला तो सब भला आज के इस आनन उत्सव में मैं आपको दण नहीं दूँगी देवश्री आप भय मुक्त हो जाएं नारायन नारायन किन्तु प्रतेक्रिया की प्रतिक्रिया अवश्य होती ये मत भूलिये देवश्री व्यक्ति का कोई भी कर्म उसकी कोई भी भूल नियती कभी नहीं भूलती अपने कर्मों का परिणाम तो सभी को भुगरता होता है देवश्री आपकी इस भूल के कारण एक समय ऐसा आएगा जब आप भी अपने पिता भ्रमदेव का विरोध करेंगी और अपने पिता के विरोध जाना आपके लिए शुब नहीं होगा देवश्री मैं आपको दंड़त नहीं करूँ किन्तु नियती न्याय अवश्य करती है और ये नियती का न्याय होगा मैं बता किर भै बताए मुझे कि क्या होगा कैसे होगा यदि आप मुझे इस बात का संखे दे देती तो मैं सौधान हो जाता माता नियती का न्याय निर्धारित होता इतना तो जानते है ना आप देवश्री जो भी होगा भैंकर को कि तू वो आपके समक्ष समय आने पर ही आये मुझे इस अबर भी थो रहा है जैसे मेरे मस्दिस्क मैं बस्पार्ट होने वाला है ये को लान मुझे प्रताड़िच कर रहा है बाला आप करें ये को करें आप अआप अप तो अवश्चत दिव्य है ये बालक और अनीक दिव्य शक्तियों का सौमी है किन्तो इसे इसका भान भी नहीं मैंने अपने शक्ति से इसको तब मुहित करने का प्रेंत्न किया इन तो विचार का जो बार मैंने इस पर किया, वो तो उल्टा मुझ पर ही बढ़ गया, और मैं यहाँ जकर कर रहे गया, इससे साफ़धान रहने की आवश्यक्ता है सिंदुना, मुझ पर दया करो, अरे, यह आप क्या कर रहे है, देखिए, यह क्रीडा मुझे नहीं भा रही है, आप गिर क्योंगे मेरे समक्ष, ऐसा क्यों कह रहे है, जैसे मैंने आपको कुछ किया हो, मैंने तो कुछ भी नहीं किया, आप ही गिर गया यहाँ, और ऐसे चितकार कर रहे है ये स्वार जो मेरे मस्तिष्क के भी तरकूंज रहे हैं मेरे स्रिके टुकले टुकले कर देंगे ये अंत कर देंगे मेरा इन्हें रोक दो ओ, तो आपके मस्तिष्क में कुछ है जिससे आप इतने विजलित हो रहे हैं कोई बात नहीं, मैं अभी निकाल देता हूँ असे सुन जी, आएए, इनकी फीरां दूर दरते हैं ये क्या हो रहा है मेरे साथ मैं वाज पुबन कर, भाई मैं बिली, क्यो हो रहा हूँ अरे, सुन जी के ओपर ये मख़्ी कहां से आ गई अच्छे, अच्छे क्या हो अच्छे वच्छे मा, तुम्हें क्या, क्या हुआ था पुत्र तुम्हें? मा, अब व्यर्क चिंता कर रही है, मुझे तो कुछ नहीं हुआ, देखिए, सकुषल खड़ा हो, आपके समक्ष, बसे छीक आगई थी मुझे, और हाँ, एक कोई थेल आहां, वो मुझे भूंगर कर देखे रही हुआ, फिर उनके सर में फीडा उट गया, मैंने उनकी सहालता क करने का प्रयक्त ने किया, किन्ते छीक आगई, फिर तो उनका रूफी परिवर्तित हो गया, मा, जैसा प्रतित हुआ उने देखकर, जैसे वो कोई भयंकर असुर हो, असुर, असुर, आ यां कहलाश में, कोरी, क्या हुआ, गजानन कुशर तो है, स्वामी, एक असुर था यहां, और हम उसे पहचान नहीं सके, गजानन पर घात लगाए बैठा था, कौन असकता है वो असुर, स्वामी? असुर और यहां कहलाश में, संभव, ये मात्रिस बालक की कलपना से अधिक और, और कुछ भी नहीं है, आप चिंता मत कीज़, वो जो भी था, अब चला गया है, और अच्छी बात तो यह है, कि वो गजानन का कोई भी अनिष्म ही कर सका, महादेर, कदाचित, तब तक कैलाश की सुरक्षा, और सुत्रिड करने की आवश्यक्ता है, जब तक गजानन थोड़ा बड़ा नहीं हो जाता है, माता, इसी पल से, मैं और ने सभी गण, बालक कजानन के समीप रहेंगे, सदायव उन पर दरष्टी बनाए रखेंगे, आप चिंता ना करें, आज उसका कोई अलिष नहीं हो, इसलिए शान्त हो जाओ, यही सुझाओ गया ना, आपका भाता श्री हरी नारा है, बेभी लक् कटों से संतान की रक्षा करना तो एक मा का कटता भे होता है, अज़क मुख खोले खड़ा, तो मैं उसने मुख कैसे मोड लूँ, मेरे पुस्त्र का कोई अहित हो, उसकी प्रतीक्षा नहीं करूँगी मैं, क्योंकि सब कुछ करने का भी क्या लाब होगा, शान्त ही रहोंग क्योंकि रहोंगी में, तब देवाधी ले बहादेव का निवास कैलाश है, तब कुछ घंबान भी सरवाधिक सुरक्षे सुरक्षे, यहां सुरक्षा में कोई कमी नहीं, कमी है, तो कही नगए प्रारभ में, जिसके कासे हो, चंद से ही मेरे पुस्त्र के जीवन पर कोई न कोई संकत छाता रहूँ सुनिये सब जब तक मैं अपने पुत्र गजानन की चुरक्षा के प्रती निश्चिंत नहीं हो जाती मैं अपनी चिंता नहीं क्या चन के कुछ समय पस्चा स्वयम उसके पिता महादेव के त्रिशून में उसके शीश को उसके फैंसे बिलत दिया तो फिर उसे लवीज शीश एक गजगा ही मिल सका और आज यहां आप सभी की उपस पिती होई एक असु नहां आकर मेरे पुत्र बर्भात लगाने का साहस किया तो फिर भविश्य में कौन सा ग्याद संकत किस रूप में उस पे तूटेगा ही तिसे ग्याद ने ग्याद अधाब जो भूत्ताल में हो चुका है उसका विचार कर स्वयम को कष्ष तेना उचित नहीं और जो हो ही नहीं सकता उसकी कलपना कर उसकी चिंता करना और भी कष्ष दायख हो सकता है आताब इस सुर्ष हवा में किसी असूर का प्रवेश करना असंभव और हमारे पास यहां किसी असूर के होने का प्रमान भी नहीं इसलिए असंभव है कि इस पालक ने अपनी कलपना से कोई गल्प कर लिया देवी पारवती आप गजानन की मा है आपका उनके लिए चिंतित होना स्वभाविक है कि तुआप हम पर विश्वास कीजिए हम सब ही गजानन की सुरक्षा का ध्यान रखेंगे उनके साथ कुछ भी अनिष्ट नहीं होगा भूत काल में काल के प्रकोफ को घूलने की बात कर रहे है देवरा प्रमाण चाहिए आपको सेथिये गजानन का गजनन का गज़न पर स्मरग कीज़िए ये मुख उसे केस लिए देना पड़ा है चाहिए इसी को भी गूतर जानी की अनुमती में हो कि उसके प्रादस का ही प्रमाण चाहिए कौन प्रमाण चाहते हैं आते हैं को सुनी एक मा का हिदि अपनी संतान पर आए छोटे से छोटे संकट को भी भाप लेका तेड़ी आशंकर नेरा धार नहीं हूँ अश्की सुरक्षा के प्रती अस्वस्त नहीं हूँ घ्रम देव हमें इसकी सुरक्षा के प्रती कुछ पॉत करना ही होगा देवी पारवती तो फिर आप क्या चाहती हैं ये सपष्ट केजिए मैं चाहती हूँ कि आप श्री हरी नाराए और महादेश मेरे पुस्तिखा फ्रारव परिवर्टेश कर देए उसे देवत्र प्रतान करें शेमा करे मातब इंतु मैं आपका ये प्रस्थाव समझने में समर्थ हूँ क्या केवल लव होले नात और आपके फुत्र होने मातबं तजानान पौम देवता के पत्परस्था तर्फार्फशन्सनाप करता करें उसे देवत्र प्रदान करें जमा करें मातब इन्तु मैं आपका ये प्रस्थाफ समझने में असमर्थ हूँ क्या केवल लब भुलिनात और आपके पुत्र होने मात था उसे देवत्र प्रदान कीजिए क्योंकि उसमें ही गजानन की सुरक्षा नहित है यदि देवता बनकर यज्य के हाविश का भाग उसे भी प्राप्त होगा तो उसे बल मिलेगा सभी संकटों का सामना करने में सक्षम होगा सुरक्षित रहेगा कोई अनिष्ट उसके निकट भी फड़क नहीं सकेगा हाँ ये उचित है गजानन को देवत्र प्रदान करके हम उनकी सुरक्षा को सुनिष्चित कर सकते हैं किन्तु प्रभूब इस संसार में अने को बालक है और वो भी नाना प्रकार की विपताओं में खेरे हों कि हम उन्हें सुरक्षित करने मात हैं उन्हें देवत्व प्रदान कर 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 देवत्व स्क्रादन कर देवत्व प्रदान कर देवत्व प्रदान कर देवत्व प्रदान कर देवत कि योग्यदा प्रमानित करने के लिए उन्होंने अब तक कुछ भी नहीं किया जो इस पत के दाइदों की उन्हें कोई समझे देव राज इंद्र आप जो भी कहना चाहते हैं स्पर्ष्ट करिए बटाइए हमें आपका क्या प्रस्ताफ है किन्तु मुझे आपके पुत्र से कोई द्वेश नहीं और ना ही मैं उसका कोई आहित चाहता हूँ जब उन्हें एक नवीन शीष की आवशक्ता पड़ी तो प्रभू वो मैं ही था जो उनके लिए शीष लेकर आया था फिर मैं उनका आहित कैसे चाह सकता हूँ प्रभू इसलिए आप जो भी निर्णे लेंगे वो मुझे स्वीकार होगर किन्तु प्रभूग मेरा इत प्रश्न है यदि आप अनुमती दे तो मैं पूछने का सहास करूँ अभू क्या प्रभू क्या प्रभू किसी को भी इतनी सारलता से मिलना चाहिए प्रभू प्राप्त करने का एत मात्र कारण योगिता प्रमानित करने वाला कर्म होना चाहिए जन्म नहीं यदि जन्म से ही देवत पर प्राप्त होने लगे तो कर्म की क्या महिमा रह जाएगी देवराज उचित कह रहे हैं देवराज उचित कह रहे हैं देवराज उचित ही तो कह रहे हैं देवराज उचित कह रहे हैं कजानन अपने कर्म से देवता बनेगा अन्यता नहीं क्योंकि देवदापत के साथ तो संसार का कल्यान जुड़ा है इसलिए जो अपने कर्मों से अपनी योगिता ब्रमानित नहीं कर सकता उसे मात्र उसके वंश, उसकी जन्द के आधार पर देवदा बनाना सर्वता अनुचित है पारवती मा हैं, उनकी ममता अपने स्थान को उचित है क्योंकि मा अपनी संतान के लिए कुछ भी कर सकती है किन्तु हम देवता है और पारवती और मैं तो त्री देवों में सम्मिलित है इसलिए हमारा दाइतु तो अन्यस सभी देवताओं से बढ़ कर है दाइत रुकर तवे के आगे, नीजी संबन और निस्वार का कोई मुल्ले नहीं होता इसलिए समय के साथ साथ मेरा पुत्र, गजानर अपनी योगित अप्रामानिक करेगा तभी उसे देवत परदान किया जाएगा अन्यथा नहीं थन्य है महाधेव, थन्य है आपका ये न्यायुचित निलने मा, मुझे भूक लगी है मैं बहुत भूखा हूँ मा अब क्या मैं कुछ भोजन कर सकता हूँ इसे देवत तो परदान करने पर इतना कहन परिमर्श हो रहा है उसे वस अपनी भूख की चिंता है मा, मुझे भोजन करने की अनुमती देजिये न अब मुझे भूख सहन नहीं हो रही हाँ पुत्र, मैं तुम्हें अवश्य भोजन कराऊंगी मा के बल्लों से चिपकाए वालक देवता बनने योगी तो कदा भी नहीं भोले के नंदन भी भोले भाले राग त्वेश व्यर्थ ना मन में बाले माता के आचल को पाके प्रसन ओजन में ग्रीडा में रहते मगन क्या है देवता बोग अनधी के हैं माता के निह पें प्रिता के हैं इंद्र से यध्यापी माता को पित किन तुमा पुत्र को देख के बुलकित अप्र तुम्ड महा कायो पुत्खी के दरे तिश्य सित्य दाए निध्न हड़ा श्री दरे आनन्द अती आनन्द मा देवत्व प्राप्त करने का एक मात्र कारण योग्यता प्रमाणित करने वाड़ा कर्म होना चाहिए और हाँ एक कोई थे यहाँ ऐसा प्रतीत हुआ उन्हें देखकर जैसे वो कोई भयंकर असुर हो देवराज इंदर उचित कह रहे हैं उचित यदि यही निन्न है आप सभी का तो यही उचित देवराज उचित और अनुचित योग्यता और अयोग्यता की बाते करते यह जानते हुए भी कि मेरे पुत्र ने इतनी कम आयू में इतने विशाल संकटों का सामना किया और जब उस पर अपने पिता के क्रोध को गागरत करने का संकर छाया तो उस समय आप सभी सर्वता योग्यता देवगंड में से कोई भी उसकी रक्षा के लिए नहीं आया उचित तो यह होता देवराज कि आप उससे संघर्ष करने के स्थान पर उसे समझाने का प्रयत्मे करते क्योंकि वो थो एक अयोग्य बालक है और आप सभी योग्ताओं से परिपून देवराज इंद किन्तु परंतु नहीं देवराज उचित तो यह होता कि आप उसकी सुरक्षा का उत्तरदायत को निभाते पूर्व में उसके संघर्ष का कारण बने थे आप और अब उसका तरसकार का रहे है क्या यह उचित है किन्तु अब तो मेरे लिए आप से कोई भी अपेक्षा करना ही अनुचित है मैं हूँ उसकी मा चन दिया है मैंने उसे सर्वथा समर्थ हूँ मैं तो उसकी रक्षा करने का दायत वभी मैं ही निभाऊंगी क्योग्यता और संसकार्ट जन्च से नहीं आते कर्म से उन्हें प्राप्त करना होता है उचित कह रही हूँ न मैं देवराजिंद्ध देवता है ना आप और आप सभी भी बहुत गर्व है ना आप सभी को देवता होने पर संसकार और योग्यता उचित और अनुचित के भेद बता रहे हैं ना तो ये भी बताईए मुझे कि बिना अफसर प्रदान किये एक छोटे से बालक का तिरसकार कहां का संसकार है इंद्रदेव और रही बात योग्यता की तो वह सभी में होती है बस उसे निखारने के लिए उचित मार्क दर्शन और निरंतर परिश्रम की ही तो आवशक्ता है अब मैं आपसे एक प्रश्न पूछती हूँ देवराजिन जब आपको आवशक्ता की तो आपने मेरे पुत्र कार्थिके को सहस्व सुईकार किया सुईकार ही नहीं किया उसे देवताओं के सेना का सेना पती भी नियुक्त कर दिया अब आप संकत में से ना देवराज स्वर्ख संकत में था आपका विबत्ती में उच्छत और अनुच्छत का भेद भूल गए हैं आप और आज जब आवशक्ता नहीं है तो मेरे दूसरे पुत्र गजानन का सेरसकार कर रहे हैं आप अर्थ अनर्थ आपका स्वर्थ नहीं नर्धारित करता इंद्र देव आपका अभिमान मेरे पुत्र के अपमान का कारण नहीं की सखता तोनिंए सभी मैं महा देव की अर्धांगीनी गजानन की माता आप सभी के समक्ष ये प्रण लेती हैं कि मैं अपनी मम्ता से, अपने संस्कारों से, अपने बुद्र को इतना योग्य बनाऊंगी, कि वो अपने कर्ण से देवता ही नहीं बनेगा अपी तु आप सभी देवता उसकी पूजा करेंगे और ये योग्यता वो प्राप्त करेंगा अपने जन से नहीं अपने कर्म से, मेरा फुत्र गजानन प्रथम पूजय बनेगा तर तं बुजबनेगा माता का व्याकुल स्वार मेरे कानों को क्यों भेत माते प्रणाम अब हमें जाने की अनुमती दीचे प्रणाम माता महा देव अब हमें आग्या दीजिए पाताल स्वामिरी सिंगी का कितना आनन्द आएगा मुझे जब ये गूँच पाताल को ही नहीं अपि तु समझ संसार को द्विलिद करती की आहाहा मेरा राजमुकुट है ये और ये सिंगासन भी पाताल की सर्वे सर्वाम असुरों की रानी हूँ गये आएए ऐसे नेत्र फार फार के क्या देख रहे हो चुको मेरे समक्ष अभिवादन करो मेरा याद से इस सिंगासन पर मेरा अधिकार है मैं हूँ तुम्हारी रानी मैं सिंगी का क्योंकि अब तक तो उस मुर्ट सिंदूरा की कैलाश यात्रा उसकी मृत्यू यात्रा बन चुकी होगी कैलाश जाकर महादेव और देवी पारवती के पुत्र का पत करने चला था वो ब्रह्मदेव के श्राप को जुटलाने चला था वो अवशे अब तक उसका अन्फ हो गया होगा किसलिए अब सिंदूरा के सिंगा सिंगा उसके सामराज्य और उसके कख्षपर मेरा अधिकार है तो जाओ जिनरिशिन दुनियों कर तुम पकर कर लाए है उन्हें मेरे समक्ष मेरा बोजन बना के प्रस्तुत करो भूक लगी है मुझे मुझे बोजन चाहिए मुझे भोजन चाहिए! मुझे भोजन चाहिए! मुझे भोजन चाहिए! जो! मेरे आदेश का पानन करो! अंदियथा, इस पार तुम्हारा शीच तुम्हाले भर से विदाख हो जाएगा! स्वामी! कुछ अनुचित तो नहीं कहाना मैने! पुत! माता का हृदय तो सब को जान लेता है! मेरे बिना कुछ कहे ही माता को आभास हो गया कि मैं यहां मेरा पुत्र! हाँ माता, आपका पुत्र यही है! मैं आ गया हूमा, अब आपके सब कश्टों को दूर कर दूंगा मैं! माता माता मत से मिलने, मुझे आशीश देने नहीं आ रही थी! कस पर्ष पी न कर सके! इसके कोमल प्राग सभी विप्दाओं से सुरक्षित रहे! अज इतना ही जाती थी! माता ने मुझे देख कर भी मुझे अंदेखा कर दिया! कौन है यह जिसे मा अपना पुत्र बुला रही है? तो क्या कुछ अधिक मांग लिया मैंने? जो किसी ने भी मेरा समर्थन नहीं किया? मेरे प्रस्ताफ को अस्विकार कर दी थी! मेरे पुत्र का उप्भास किया! तिरस्कार किया उसका! यदि मेरा बड़ा पुत्र कारते के यहां होता, तो वो मेरी पीड़ा अवश्य समझ थी! साथ देता अपनी माका! तो माता ने अंदेखा नहीं किया मुझे! सत्य तो यह है कि उन्होंने मुझे देखा ही नहीं! माता! यह स्वार तो यह स्वार तो मेरा पुत्र का हो का हो तो पुत्र यही हू मा नाम माता यही हू रहाँ यही हूँ तो यही हूँ यही हूँ प्रणाम पिताश्री आईश्मान भावा मा का पुत्र तो मैं हूँ फिर ये कौन है ये पिचित्र गच्मुक पालक कौन है और ये मेरे और माता के मत्य क्यों है इसका हमारे परिवार से क्या संब्द है